हर्याना राज्जी और तेलंगाना राज्जी के बीच एक बहुत ही मनमुह कारिक्रम की शुरुवात हुई है जिसका नाम है एक भारत शिष्ट भारत जैसा कि आप सभी जानते हैं तेलंगाना राज्जी की जो भाषा है वो है तेलुगू और जब कभी हम किसी से मुलाकार कर सबसे पहले अभिवादन सुनुप नमस्टे कहते हैं तो नमस्टे का चलन हमारे हरियाना में भी है और यह हमारे दोनों के बीच में एक समानता है किसी भी भाशा किसे भी राज में किसी भी देश की अपनी खास विशेष्टा होती है उसका साहिते जिस तरह से आप हम हमारे हां रहीम के दोहों की बात करते हैं ठीक उसी तरहे तेलुगो भाशा में भी बहुत प्रसिद्ध दोहे हुए हैं जो एक फिलोसफर और पोईट योगी वेमुना ने लिखे हुए हैं योगी वेमुना के जो दोहे हैं वो लगभग पहली क्ला से लेकर तो बड़ी-बड़ी क्लासिस तक मतलब कॉलेज लेवल तक उसको उनको पढ़ाया जाता है तो मैं आज आपके सामने तेलुगो भाशा में एक बहुत ही प्रसिद्ध दोहा प्रस्तुत करना चाहूंगी कृपिया ध्यान से सुने अल्पुए पुडू पलकू आड मैं आपको इसका अनुवाद भी समझा देती हूं अल्पुए पुडू का मतलब है कि जिनको कम ग्यान है आडंबर मुगानु जो आडंबर करते हैं दिखावा करते हैं सजन उन्डू पलकू सजन से आपको पता लग रहा है सजन व्यक्ति शरीफ व्यक्ति यान ग्यान व्य जब बात करते हैं तो वो कैसे शांति से बात करते हैं और जिनको कम ग्यान होता है वो जादा जोड़ से बोलते हैं अपनी बातों को जादा जोड़ से रखने की कोशिश करते होते कंचप्रोगुन अटलू कनकंप्रोगुना का मतलब है कि जिस तरह से जो मंदिरों में जो घंटियां लगाई जाती है वो पीतल या कांसेगी होती है क्योंकि वे बहुत जोर से आवास करती है वो एक मिश्रधातु हैं जबकि जो नोबल धातुएं होती हैं जैसे कि अगर हम बात करें चांदी या सोनी की तो वो उस हसाब से उन मिश्रधातुओं की बज़ाए कम आवास करती है ठीक इसी तरह से और चुकि ये वेमुना ने लिखा है इसलिए ये उनके नाम पे ही उनको आगे उसको एड़ किया दिया है हमारे हिंदी में भी इसी तरह का एक दोहा प्रचलित है इसी तरह के कहवत प्रचलित है कि अधजल गगरी छलकत जाए मतला हम यह कहते हैं कि जिसमें कम ग्यान होता है वो जादा उचलते हैं और जिनमें जो पूरे ग्यानवान होते हैं वो अपनी बातों को बहुत शांत तरीके से रखना जानते हैं तो उमीद करते हूँ कि आपको ये जो दोहा मैंने बोलके बताया वो आपको पसंद भी आया होगा और कोशिश करिए कि आप इसको as it is याद कर सकें नमश्राइब